जय हिन बंदे मात्रम दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने इस यूटूब चैनल पर आज के इस वीडियो में CRP पैरामेडिकल स्टाप 2020 की परिच्छा के लिए शामान ग्यान, शामान हिंदी, प्रसित पुष्टकें एबं लेखक, शामान बिज्ञान के कोशन इस इसे स्टाट होने वाली है और यह परिचाएं आपकी 20-25 दिन चलेंगी, तो वीडियो को कम्प्लीट बिना स्किप के पूरा जरूर देखिए और क्लास का टाइम नोट कर लिजिए, पहली जो क्लास होती है दोपर 12 बजे होती है, दूसरी जो क्लास होती है रात के 8 बजे, दोनों ही क्लास को आपको हर आले में जोण करना छोड़ना नहीं, येदि आप छोड़ते हैं तो खाटा आपका ही होगा, तो वीडियो को कम्प्लीट बिना स्किप के पूरा जरूर देखिए चैनल पर नहीं है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पासी में आपके वेल आ बताई क्या अंसर होगा, अंसर आना इस्टार्ट हो चुके हैं, तो जो भी बच्चे एवाले उप्सन पर टिक कर रहे हैं, वो बच्चे विलकुल करेक्ट हो जाएंगे, अगला कोशन देखेगा, क्या है, कोशन है, राजेस जोसी को शाहित अकादमी पुरुसकार किस रच बताई क्या अंसर होगा, अंसर आना इस्टार्ट हो चुके हैं, तो जो भी बच्चे एवाले उप्सन पर टिक कर रहे हैं, वो बच्चे विलकुल करेक्ट हो जाएंगे, नेश कोशन की बात करते हैं, अगला कोशन है, निमलेखित में से सही वाक्य की पहचान कीजिए, वे धीमी स्वर बोला, वे धीमी स्वर में बोले, वे धीमी स्वर में बोला, वे धीमी स्वर में बोला, बताई क्या अंसर होगा, तो जो भी बच्चे स्वाले उप्सन पर टिक कर रहे हैं, वो बच्चे विलकुल करेक्ट हो जाएंगे, नेश कोशन की बात करते हैं, अगला को मौक्फ प्राप्त सब्द का समास विग्रहे करने पर कौँंसी विवक्ति मिलती है कैल जो का समास विग्रह करने पर कौन सी विवक्ति मिलती है तो मौक्च प्राप्त को जो भी बच्चे डी वाले अपसर्वेटिक कर रहें वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे अगले कोशन की बात करते हैं अगला कोशन देखेगा क्या है कोशन की साप छचुंदर की गती होना मौवरे का सई आर्थ क्या होगा पचताना असमजस्त में पढ़ना घबरा जाना होस उड़ जाना जल्दी से आंसर दीजिए देखिया आंसर आना इस्टार्ट हो चुके हैं तो जो भी बच्चे बी वाला जो अपसर पर टिक कर रहा है वो बच्चे विल्कुल करेक्ट हो जाएंगे ठीक है देखे काज मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आपकी रिजिनिंग और मैथ सारे टॉपिक मैंने क्लियर करवा दिये हैं पूरे टॉपिक आपके कवर हो च बताई क्या अंसर होगा भाव विलास और रस विलास करती के लेखक कौन है जल्दी से आंसर दिए सबी बच्चे तो जो भी बच्चे डी वाले आपसर में टिक कर रहे हैं वो बच्चे बिलकुल करेक्ट हो जाएंगे ठीक है अगला कोशन देखे क्या है निम लेखित में से कौन सी संदी विच्चेत का एक गलत उधारण है महाधन ओज पाउधन अक नौधन इक परवधन उपकार बताई क्या आंसर होगा जल्दी से आंसर देए सबी बच्चे कौन सा संदी विच्चेत का एक गलत उधारण है ऑप्चन जो डी है आपका बिलकुल करेक्ट हो जाए कि आपका एक भी question Journal Hindi का GKGS का एक भी miss नहीं होगा एक भी question मिस नहीं होगा यह मैं guarantee आपको देता हूँ बस इमानदारी के साथ लगाते चलिए आप अगला question देखेगा क्या है इन में से जो पहले कभी ना हुआ हो को ब्यक्त करने वाला कौशा एक सब्द है अबूत पूर अनाधी आदुति यह बताए क्या अंसर होगा अंसर आना इस्टार्ट हो चुके हैं इन में से जो पहले कभी ना हुआ होको व्यक्त करने वाला कौशा एक सब्द है तो जो भी बच्चे ए वाले ऑप्सन पर टिक कर रहा है वो समंदारी के साथ क्लासे अंसर अंसर हो हो गया अनसर आना इस्टार्ट हो चुके हैं जो भी बच्चे ए वाले असान काम, हर्याली छाना, खुशोना, कारश सिधु होना, बताइए क्या अंसर होगा, अंसर आना ऐस्टए औचूके हैं, बाग बाग होना मुहाजोना चुरणत क्या होगा, जो भी बच्चे स्रिवाय उप्सेमें सिपीटिक कर रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, य पंडित धनी पती गुरु बताएं क्या अंसर होगा शुदी मनीशी बुद्ध निमलिखित में से किसके परियाई बाची सब्द हैं जल्दी से आंसर दीए सभी बच्चे अंसर आम ना श्टार्ट हो चुके तो जो भी बच्चे ये वाले आपसर पर टिक कर रहा है वो बच्चे बिलकुल करेक्ट हो जाएंगे पंडित अगले कोशन की बात कर लेते हैं अगले कोशन है कि पएवधी शिंदू वारिष किसके परियाय बाची सब्द हैं जो भी बच्चे बीवाले आपसर पर टिक कर रहा है वो बच्चे विलकुल करेक्ट हो जाएंग ये शमूत्र के परियाय बात करते हैं अगले कोशन की बात करते हैं तेरमा कोशन है वदुसब का संदी विच्छेत रोग क्या होगा बद धन उसब वद धन उसब वदुधन उसब या बदो धन उसब पताए क्या अंसर होगा जो भी बच्चे C वाले उप्सन पर टिक कर रहा हैं वो बच्चे विल्कुल करेक्ट हो जाएंगे ऑप्सन C is right नेश कोशन की बात करते हैं अगला कोशन है निम लेखित में से सही वाक की पैचान कीजिए चार ऑप्सन आपके सामने बताए क्या आंसर होगा जिन्दी से आंसर दीजी सभी बच्चे देखिया अंसर आना इस्टार्ट हो चुके है जो भी बच्चे ये वाले ऑप्सन पर टिक कर रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे वहाँ क्या जाने की मैं कैसे जी रहा हूँ ऑप्सन is right नेश कोशन देखिये जिस पर क्रिया का प्रभाव पड़े उसे क्या कहते हैं करता, करण, कर्म, अपादान बताएं क्या अंसर होगा जिस पर क्रिया का प्रभाव पड़े उसे क्या कहते हैं जो भी बच्चे सी वाले ऑप्सन पर टिक कर रहे हैं वो बच्चे बिलकुल correct हो जाएंगे कर्व एगए नेश कोशन देखिए guys क्या है निंदा का बिलोम सब्द क्या होगा इस तुर्ती राग दोईस सम्मान बताएं क्या answer होगा निंदा का बिलोम सब्द क्या होगा देखिया answer राना इस्टार्ट हो चुके जो वे बच्चे एवाले option पर टिक कर रहा है वो बच्चे बिलकुल correct हो जाएंगे ओके चलिए next question की बात करते है guys अगला question है निंब लिखित में से तदबो सब्द कांसा है विकार गंड कोकिला नीन बताएं क्या answer होगा निंब लिखित में से तदबो सब्द कांसा है जो भी बच्चे डी वाले option पर टिक कर रहा है वो बच्चे बिलकुल correct हो जाएंगे अगला question देखिये क्या है निंब लिखित वाक में आये खाले स्थान के लिए सई सब्द चुनिए गिलास खाले स्थान तोड़ा जो भी बच्चे C वाले option पर टिक कर रहा है बिलकुल correct हो जाएंगे यदि आपको इस paper की पीडियाप चाहिए तो आप हमारा telegram group जोईन कर लीजिए telegram group का जो लिंक है वीडियो के description में दिया गया है जोईन जरू करें आप लोग पेडियाप बिलकुल free and cost है कोई भी आपसे पैसा नहीं लिया जाएगा ठीक है चलिए next question की बात करते हैं Guys अगला question है विरोधी पच्च का वाक्यांस के लिए एक सार्थक सब्द कौंसा है पच्च पाती विपच्च्ची पच्च घाती दिपच्च्ची बताई क्या answer होगा विरोधी पच्च का वाक्यांस के लिए एक सार्थक सब्द कौंसाफ होगा देखिए answer आना start हो चुके हैं जो भी बच्चे वी वाले option पर टिक कर रहा है वो बच्चे विलकुल correct हो जाएंगे ठीक है शले नेश question की बात करते हैं अगला question है अबदी बोली का अन्य नाम क्या है कोशिली बनाफरी बैगानी मदेशी पताई क्या answer होगा जो भी बच्चे वाले option पर टिक कर रहा है वो बच्चे विलकुल correct हो जाएंगे अगले question की बात कर लेते हैं question है कौश्चन है कौश्चार राशायन आतसवाजी प्रदर्सित करते समय हरे रंग के लिए जिम्मेदार है इस्टोन सीम कॉर्बिनेट सोडियम नाइटेड बिरियम क्लोराइट कॉपर क्लोराइड बताई क्या answer होगा कौश्चार राशायन आतसवाजी प्रदर्सित करते समय हरे रंग के लिए जिम्मेदार है बहुत important question है जो भी बच्चे सी वाले observation कर रहे हैं वो बच्चे विल्कुल correct हो जाएगी वेरियम क्लोराइड की गए next question की बात कर लेते हैं अगला question देखेगा क्या है भारत के निम्म लेकित में से किन इस्थानों के बीच मातमा गाधी के नेटत्त में अंग्रेजों के बिरुत नमक मार्च आयोजित किया गया था भाव नगर से दांडी जूनागर से दांडी राज कोट से दांडी एंदाब से दांडी क्या आंसर होगा भारत के निम्म लेकित में से किनितानों के बीच मातमा गांधी के नेटत्त में अंग्रेजों के बिरुत नमक मार्च आयोजित क्या गया था जल्दी से आंसर देखे जो भी बच्चे वाले ऑप्सें बेटी कर रहा है वो बच्चे विल्कुल कर एक्ट हो जाएंगे एमदावासे दांडी ओके चलिए नेट्स कोशन की बात करते हैं अगला कोशन है काफी इंपोर्टेंट कोशन है बहुत ही मैलपूर्ण कोशन है सो समझ कर आसम देजी है कोशन है CAPS CPO के सब्स्रेश्ट पुलिस प्रतिछन संस्तानों के बिजेता को प जल्दी स्यांसाथी सभी बच्चे जो भी बच्चे C वाले ओप्सन पर टीक कर रहे हैं बिल्कुल करक्ट हो जाएंगे तीन अगले कोशन की और बढ़ते हैं गायस अगला कोशन देखेगा क्या है कोशन है अंगूर की खेती को आम तोर पर क्या कहा जाता है सेरी कल्चर बारे ओप्सन पर टीक कर रहा है बिल्कुल करक्ट हो जाएंगे विटी कल्चर ठीक है अगले कोशन की बात करते हैं अगला कोशन देखेगा क्या है कोशन है भारत छोड़ो आंदूलन 1942 जार खंड में किस नेता के नर्तत्तों में लड़ा गया था जैपाल सिंह चूना राम महंतो रामना सोरेन राम भगत बताए क्या अंसर होगा भारत छोड़ो आंदूलन 1942 जार खंड में किस नेता के नर्तत्त्तों में लड़ा गया था अंसर आना स्टार्ट हो चुके हैं जो भी बच्चे वी वाले ओप्षन पर टिक कर रहा है वो बच्चे विल्कुल करेक्ट हो जाएंगे चूना राम महंतो अगला कोशन देखें का क्या है प्रत्वी पर दिन और रात होते हैं डैने गती के कारण, वार्सिक गती के कारण, छमाई गती के कारण, तिमाई गती के कारण बताई क्या अंसर होगा प्रत्वी पर दिन और रात होते हैं जो भी बच्चे ए वाले आप्सन पर टीक कर रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे दैनिकती के कारण अगला कोशन देखेगा क्या है रिगवेद का कौन सा मंडल पूरत सोम को समर्पित है शातमा मंडल आठवा मंडल नौमा मंडल दसमा मंडल वताई क्या अंसर होगा रिगवेद का कौन सा मंडल पूरता सोम को समर्पित है अंसर आना इस्टार्ट हो चुके हैं जो भी बच्च बहुत इंपोर्टेंट कोशिन है, महा पुराणों की संक्या 10 बार है 5 अठार है, पताई क्या आंसर होगा, सोच समझ करी आंसर दीजेगा सभी बच्चे, जो भी बच्चे, डी बाले आप्सर में टीक कर रहा है, बिलकुल करेक्ट हो जाएंगे, महा पुराणों की कुल संक्य होती है, अठार है, अगला कोशिन, भांकरा नागल परियोजना किस नदी पर इस्तित है, चे नाम नदी, सतलज नदी, रावी नदी, छे लम नदी, बदाए क्या आंसर होगा, भांकरा नागल परियोजना किस नदी पर इस्तित है, जो भी बच्चे, बी बाले आप्सर में कर रहा हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगी सतला जिन्नती नेश कोशन की बात करते हैं कोशन का इस है कि जूम खेती को और किस नाम से जाना जाता है चेना लदांग मिलपा उप्योक्त सभी बताएं क्या अंजर होगा क्लिक कर रहे हैं तो ब इफाला जो आप्षम है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे क्या थीक है टेकँ लेट कोशन देखें क्या है प्रत्यच बात का सिद्दान्थ किस ने दिया टी एच ग्रीन थॉमस यॉपस जॉन आश्ट्रेन ऐब्रिक डेबलें इसलों क्या पात्य बारावती किला किस राज में इस्तित है केरल महराष्ट पशिमंगाल ओडिसा बारावती किला किस राज में इस्तित है जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चिये जो भी बच्चे डी वाले ऑप्शन पर टिक कर रहा है वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे ऑप्शन डी इस ट्राइट अगला कोशन देखे क्या है इस्पाई रोगा इरा सैवाल किसका उधारन है भूरा शैवाल लाज शैवाल हरा शैवाल सफेज शैवाल पताई क्या अंसर होगा इस्पाई रोगा इरा सहवाल किसका उधारन है जो भी बच्चे C वाले option पर टिक कर रहा है वो बच्चे विल्कुल correct हो जाएंगे हरा सहवाल ठीक है अगला question देखे क्या है दक्कन का पठार कितने राजियों में है 8, 6, 3, 5 पताई क्या answer होगा दक्कन का पठार कितने राजियों में है जो भी बच्चे A वाले option पर टिक कर रहा है वो बच्चे विल्कुल correct हो जाएंगे 8, अगला question देखे का क्या है guys यूबात तर्क किसका उपनाम है लाला लाजपतराय, बालगंगा धरतिलक, भगत सिंग, चंदर सेखार पताय क्या answer होगा यूबात तर्क किसका उपनाम है जो भी बच्चे T वाले option पर टिक कर रहा है वो बच्चे विल्कुल correct हो जाएंगे 8, the option is right अगला question देखे का क्या है guys राजिंदर गोयल किस खेल से सम्बंदीत है काफिंप्रोटेंट question है जो भी बच्चे वाले option पर टिक कर रहा है वो बच्चे विल्कुल correct हो जाएंगे गर्केट से सम्बंदीत है अगला question अगला question guys है कि रच्चिता क्या है बहुत ही मैध्पूर्ण question है सो समझ कर या answer दीजीगा आप लोग सबसे फ़ले आप लोग option पढ़ लीजीए आराम से ठीक है रच्चिता क्या है रच्चिता के बारे पूच रहा है पढ़िए फिर आसर दीजी आप लोग रच्चिता क्या है option पढ़ लीजी सभी बच्चे वीडियो को skip करके भी आप लोग option पढ़ सकते है टीक है जो भी बच्चे दी बार ऑप्शन पर टीक कर रहा है बिलकुल राइट हो जाएंगे वो बच्चे सभी A और B तो A क्या है पढ़ लीजिए A और B यह केंद्रिय रिजर पुलिस वल B है यह एक एम्बूलेंस है जिसका उप्यों किसी चिकस्या की आपात इस्तिती के दोरान या यूद के दोरान चोट लग जाने की इस्तिती में सुरच्चा वलों के आपात कालिन बचाओ और निकासी के लिए किया जाता है अगला कोशन देखेगा गाइस क्या है परंपरागर्थ क्रसी विकास योजिना कब सुरू की गई गई तो जोई वच्चे बीवाले आप्सन पर टेक कर रहे हैं वो वच्चे विल्कुल करेक्ट हो जाएंगे 2015 पंदर है। अंघ्ला कोशिण देखेगा इस क्या है योजना आयो के परत्थम अध्याक्च काउन से डॉक्टर राजंदर प्रसाथ, डॉक्तर राधा कृश्ञन्थेशन, एन्भी शुरयया डॉक्टर जवाला नहिरू, पंड़ेश जवाला नहिरू सोरी। योजना आयो के पर्थम अध्याप्च काउन थे अंसर आना इस्टार्ट हो चुके हैं जो भी बच्चे डी वाले ऑप्सन पर टीक कर रहा है वो बच्चे विल्कुल करेक्ट हो जाएंगे जवालाल नहीं हो कि अगला कोशन क्या है, एक अगला कोशन देखेगा, क्या है बिम्बसार ने किसव बन्स की इस्थापना की पताए क्या शरो parentheses होगा यह बिम्बसार ने किस सबस के इस्थापना की जल्दी सांसां दी सवी व Argent बच्चे आंसर आना इस्टार्ट हो चुके हैं तो जो ही बच्चे वाले ओप्षन पर टिक कर रहे हैं वो बच्चे विल्कुल करेक्ट हो जाएंगे विम्बसार हर्याक बंसका हर्याक बंसकी स्तावना जी थी अगला कोशन देखेगा केंद्र सरकार ने 5 से 6 कोविट 90 बैक्सीन के विकास को सुगम बनाने के लिए किस मिशन की सुरुवात की देखिए कोरोना वायरस से रिलेटेट जितने भी कोशन बन रहे हैं सारे याद कर लीजी आप लो इस पर मैंने काफी वीडियो बनाये हैं प्ल लाइप सुरुच्छा शामन जिवं शुरुच्छा मिशन कोविड सुरुच्छा अगला कोशन देखिये हैं इंडिया विन्स फ्रीडम के लेख काउन है मौला ना आजार टोमिनिक लेपियरे खान अबदूल गफार खान पंडिय जवाला नायरो बताए क्या आंसर होगा इ जो भी बच्चे ये वाले option पर टिक कर रहा है वो बच्चे विल्कुल correct हो जाएंगे अगला question देखे guys क्या है लाला लाजपतर राय किस पुस्तक के लेखक है दुखी भारत भारत का विवाजन हुआ जो भी बच्चे वाले option पर टिक कर रहा है वो बच्चे विल्कुल correct हो जाएंगे दुखी भारत अगला question देखेगा अगला question देखेगा क्या है दा आइडियाज अफ इंडिया पुस्तक के लेखक काउन है सुनीर खिलनानी अमरत सेन अमिताब गोश्ट गिरीश को गेर बटाएंगे दा आइडिया अफ इंडिया पुस्तक के लेखक काउन है जो भी बच्चे ये वाले option पर टिक कर रहा है वो बच्चे विल्कुल correct हो जाएंगे इस सुलील खिलनानी नेश कोशन देखेगा इस क्या है दिल्ली इज नॉट फॉर निमलेखित में से किस लेखक नहीं लिखी है रस्किन ब्राण्ट अगला कोशन देखेगा इस क्या है प्रशिद्पुस्तक मेख दूद के लेखक काउन है शुद्रक कालीधास भास वातिश्यान प्रशिद्पुस्तक मेख दूद के लेखक काउन है जो भी बच्चे बी वाले ऑपसरबेटिक कर रहे हैं वो बच्चे विल्कुल correct हो कि यह वाला कोशन काप इंपोर्टेंट है एन एरा ऑफ डार्कनेस दा ब्रेटिस एंपायर इंडिया पुस्तक किसे नहीं लिखी है एपीज अग्दुल कलाम ससी थरूर रामचंद्र गुवार सुधा मूर्टी पताए क्या अंसर होगा जो भी बच्चे बी वाले आप्शन पर टिक कर रहा हैं गिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे इससी थरूर ओके अगला कोशन देखेगा गाईस क्या है मुद्रा राच्छस के लेखक इन में से कौन है कल्ण या वलकर विशाक दर्थ विज्ञानेस्वर्द है क्या अंसर होगा जो भी बच्चे सी वाले आप्शन पर टिक कर रहा है वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे आज का हमारा सबसे लाज कोशन रहेगा हर्द चरित के लेकर का होना है जैसंकर प्रसाथ बानवट खुशुबंत सिंग भाव होती बताए क्या अंसर होगा एदियाब लो फ्री एंड कोश्ट है हर्श चरित के लिए करक्वन है बाणवट तो बीवाला जो अप्टन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा तो मिलते हैं नश वीडियो के साथ जैन जैवारा चैनल को सब्सक्राइब कर लें आप लोग